आप सभी को स्वागा थे अपके अपने यूटुब चैनली में तो जैसा कि आप सभी को पता है कि आप सभी को railway appendiceship का इंतिजार था और फाइनली आपका railway recruitment sales eastern railway की तरफ से टूटल बात करें तो 3100 से भी जादा पदों पर appendiceship का भरती की नोडिफिकेशन आपको अज से दो दिन पहले रीलिस कर दिया गया था जैसे आपका appendiceship का भरती की नोडिफिकेशन आया बातों पर एक डेडिकेड़ वीडियो आपको मिला जो कल के डेट में मिला था अगर वो वीडियो अभी तक नहीं देखें आप तो डिस्क्रिप्शन चेक आउट करके देख सकते हैं और आज की इस वीडियो में आप बात करेंगे कि जब आपका ओनलाइन आवेदन स्टार्ट होगा मतलब 30 सितंबर से ओनलाइन फ़र्म भड़ना स्टार्ट हो जाएगा तो आपको कौन-कौन से डॉकुमेंट अभी रेडि करके रख ले रहे हैं बहुत सा रूप कर होता है कि सर मैं घर में नहीं हो बाहर में हो मेरे पस डॉक्नें नहीं कैसे अफ़ोड करना है तो मैं अब पे कुछ डॉकुमेंट का लिस्ट बताऊं गा वो डॉक्नेंट आपके पास होना ही चाहिए अगर आप इसका Eastern Railway का form भरना चाहते हो तो वो document आपके पास compulsory है कि होना चाहिए बीना वो document का form fill नहीं कर पाऊगे तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं और इसके लिए सबसे पहले हम चलते हैं इसके official advertisement पे जो आपका Eastern Railway की तरफ से release किया गया है उससे पहले जो लुग भी चैनल पे लिए फटाक से चैनल को सस्क्राइब करके बेल पर अकाउन का दीजिएगा तक कि इसी तरह informative वीडियो को notification अब तक पहुंसते रहा है डिस्क्रिप्शन में ओल्रीड वाच्टप ग्रूप का लिंक मिल जागा आपको जरू-जरू जरू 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 लिजिएगा छोटे मोटे अपडेट पीडियेप ज्वाइनिंग मेरिट बेगरा वहाँ पे आपको देखने को मिलते रहते हैं तो देखिए हम आ गए हैं आपका नूटिफिकेशन की सिरियल नंबर एट पर जहां पर आपको डॉक्मेंट टू भी अप्लोडेट करके यहां पर लिखा हुआ है अगर सबसे पहले डॉक्मेर को बात करेंगे तो इसकेन फोटोग्राफ को आपको इसकेन करना क्या-क्या फोटोग्राफ में देना क्या साइज रहेंग वह दे लेते कि कैंडिडिट आर रिक्वाइट तू अप्लोड दियरごद क्वालिटbank और कोंट्रेश्ड कलर 누 macGO प्रिधर फोंत Staat ठीने पोर्द Seeॉ फ्रिध एल अंठियाозможно प्रिधर ले एंज अपला हुविब वीन । लीस till मेन अपलिक्चार के म焦ण इंगे स्वाघ्ध ट्डेश्ट वीजार उरला के वीज़ लिधर्द केंद सも वीज़ दो यह inspirando find edges the candidates should also keep 10 copy of same photographs for future purpose आप दिखिए सबसे पहले हैं बात करके डिटेल से कि आपको scan photographs में क्या बताए गया है कि आपको सबसे पहले ये बोला गया कि आपको जो photograph आप upload करिएगा वो good quality का होना चाहिए contract colors जो है उसमें बहुत अच्छा होना चाहिए और आपका जो photograph से वो तीन महीने से ज्यादा पुराना नहीं होना चाहिए और photographs को आपको उसी जगा पर upload करना है जहां पर उसका अल्रेड़ी जो जगा हुआ है जो इस पेस है वो बना हुआ है और photographs आपका जो होना चाहिए वो जयपीजी या फिर जयपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए photographs एक ईगरम किलियर होना चाहिए विदाउट काप कई पी काप याफिर शन्गलासेश नहीं होना चाहिए photographs पर नहीं तो फॉरम आपका कॉपी करके रख लेना है चलिए यह बात था फोटोग्राप्स का जो हम लोगों ने कबर कर लिया नेक्स्ट आपका आता है कि सिगनेचर सिगनेचर का क्या बोला गया वो देखिए कि कंडिटेट अर रिक्वाइड अर रिक्वाइड टू अप्लोड देर फूल सिगनेचर एड़ दी अस्पेस प्रोवाइड इन दी ऑनलाइं एप्लिकेशन फॉर्म देखिए आपको यह बोला जारा कि आप अपना फूल नाम ऐसे कि जैसे गिजमीश टाइप का जिगजग टाइप का साइन कर दिये और सिगनेचर अप्लोड कर दिये वैसा नहीं पूरा नाम के साथ आपका सिगनेचर होना चाहिए और एक बात का ध्यान रखिए मैंने कल का वीडियो में बताया था कि आपको सिगनेचर वह ब्लॉक लेट इस वेशिफाइड यो फाइल जायगा वहाँ पे उस फाइल चाहिज में आपको करना है डि अप्लिकेशन समीटेड वीट सिगनेचर विल बी सम्राइज डिजम्राइज डिजेक्टेड तो अगर इस तरह का गलतिय अप करोगे तो आपका फार्म जो है विदाउट अगर सि देखे उसमें क्या वो लगया है कि PDF format with specified file size and maintained in the application form जो application form में जितना भी केवी का file size बोला जाएगा उतना ही केवी का file size में आपको वहाँ पे 8 और 10th का mark sheet जो है upload करना है नेक्स्ट अगर बात करें कि IKI certificate from NCVT और SCVT चाया आप NCVT से SCVT 200 degree धारक इसके लिए eligible है तो देखिए PDF format with the specified file as maintained in the application form इसका criteria भी वही है सारा का सारा आपको देखिए जो भी आपका certificate और mark sheet बगरा है इसका आपको फोटोग्राफ में नहीं upload करना है JPG format में upload नहीं करना है इसको जो upload करना हो आपका PDF format में करना है देखिए आपको बताए गया है कि PDF format में जितना भी certificate है सारा का सारा आपको PDF format में करना है आप बात कर यह सारा का सारा आपको PDF में convert कर लेना जो आपका photographs रहेगा या फिर image रहेगा उसको PDF में convert करके ही upload करना ऐसा नहीं करनेगा कि जहाँ पर PDF बुला है वहाँ पर JPG format में photographs upload करें तो सिधा सिधा form reject हो जागा इस बात को ख्याल रखेगा अगर आप pwd के category से आते हैं तो pwd का certificate भी आपको वहाँ पर upload करना है PDF file में upload करना और जितना केवी का size वहाँ पर बताया जाएगा वह size में आपको upload करना है देखें note में भी आपको कुछ बातों को बताएगा है कि all format of the community certificate EWA certificate and pwd certificate sell be as a document upload in the website तो जो भी आपको format बताएगा है जो card certificate or pwd certificate उसी format में आपको upload करनी है चली यहाँ पर एक दो point को बताएगा है वह भी आपको ध्यान से देख लेना है कि देखें all other relevant column in the application form should be filled by the candidate और भी जितना column रहेगा सारा आप candidate के द्वारा फिल अप करना है और after final submission of online application no candidate will be allowed to be any type of correction या फिर alternation online देखें जब एक बार आपका online form submit कर देंगा तो आपको यह कोई भी permission in future नहीं मिलेगा कि आप उसको या तो कोई correction कर सके edit कर सके कोई alternation कर सके कुछ नहीं होगा जब एक बार form submit हो गया तो submit हो गया उसमें कोई अगर आप application को form को submit नहीं करते हो तो सीधा सीधा उसमें आपका form को जो है कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं तो चलिए उसका भी आपको answer बता देते हैं हाला कि इसी को इसी PDF में सारा कुछ आपको बताए गया है तो देखिए यहां पर आपको serial number 9 में आप देखने को मिलेगा 9 में आपका यहां पर G option में देखने को मिलेगा कि more than one application by single candidate अगर आप ऐसा करते हो तो आपका form reject हो जाएगा मैंने कल की वीडियो में भी इस बात को बताया था अगर आप नहीं देखें वीडियो तो मैं आप से request करता हूं एक बार जरू से जरूर जाकर देखें ताकि यह जितने सारे reject के region वह आप सापको पता चल सकें ठीक है क्योंकि ऐसा देखें मौका बार बार नहीं आता है और हजारों की संख्या में रेल्वे का appendici बहुत कम release किया जाता है चुनिंदा जो डिविजन है उनहीं से आपको देखने को मिलता है तो आप सभी याद रखें कि जिस भी डिविजन से आपको form apply करना है सिर्फ एक ही डिविजन से आपको form apply करिएगा इनहीं कि आपका हावडा से भी कर दी आसन सोल मालदा जबलपूर से भी कर दी ऐसा गलती नहीं करिएगा form सिधा सिधा रिजेक्ट हो जाएगा ये मैंने बातों को इसलिए दुबारा बता है कि बहुत अभी डाउट है वो वीडियो पूरा नहीं देखते हैं और फिर वीडियो को आधा दूरा छोड़कर ही उसमें कमेंट करते हैं कि सरी ऐसा हो सकता है तो मैं स्रिक्विस्ट करता हूं कि वीडियो को इंड तक जरूर देखिए चाहे किसी भी अपेंडेशिप कोई भी ज्वाइनिंग मेरिड वेगरा का वीडियो है तो उसको जरूर पूरा सुरू से लेकर इंडियो तक देखने की कोशिस करिए ताकि आधा धूरा जो नॉलेज हो बहुत ही डेंजर होता आप सभी जानते है पूरा नॉलेज झाल